GSTR nine nine C and ITR filing due dates इस बार सेम डे पर है, यानी कि thirty first December twenty twenty two. Last time आपकी ITR filing की जो ड्यू डेट्स हैं, revised and belated ITR filing की जो ड्यू डेट्स हैं वो थर्टी फर्स्ट मार्च थी, बट इस बार ये दोनों ही डेट सेम डे पर आ रही हैं। तो ये तो एक रीज़न है ही कि क्यों जो है बर्डन है अभी फाइलिंग के लिए। साथ ही काफ़ी सारी रिक्वेस्ट भी गई हैं, tax professionals and tax payer सभी डिमांड कर रहे हैं इन डेट्स की extension की। इनकम टैक्स के अंदर अभी थ्री फोर डेज़ पहले ही टैक्स पेयर्स को मैसेज रिसीव होने स्टार्ट हुए हैं, जहाँ पे कि हाई वैल्यू ट्रांजैक्शन से जुड़े मैसेज आ रहे हैं कि आपकी हाई वैल्यू ट्रांजैक्शन जो है आइडेंटिफाई हुई हैं या आपने जिन्होंने ITR filing नहीं करी है उन्हें ITR file करनी है। तो कंप्लायंस पोर्टल पर आपको इसके रिस्पॉन्स सबमिट करने हैं और in case if you are eligible तो आपको ITR की फाइलिंग भी करनी है। तो इस तरह के मैसेज अभी ही आने स्टार्ट हुए हैं ड्यू डेट से नियर ही। तो इसको लेकर भी जो है इस डेट extension की डिमांड की गई है। और nine and nine C filing में क्योंकि जो उसकी टेबल्स हैं वो अपडेट ही काफ़ी लेट हुई हैं, तो उनके लिए भी जो है GSTR nine and nine C filing की extension डिमांड की जा रही है। तो सेम आपको स्क्रीन पर भी दिखाई दे रहा है कि extension डिमांड की गई है आपकी मेरठ टैक्स बार एसोसिएशंस के द्वारा, जहां पे उन्होंने डिमांड किया है कि जो GSTR 9 9C और इनकम टैक्स रिटर्न्स की जो ड्यू डेट है वो थर्टी फर्स्ट दिसंबर से थर्टी फर्स्ट मार्च तक एक्सटेंड की जानी चाहिए। तो ये जो extension है ये डिमांड की गई है, आप इसे सपोर्ट कीजिए। Extension सभी चाहते हैं, भले ही जैसा कि हमने पहले भी आपके साथ शेयर किया था कि हो सकता है इतने वक्त की extension तो आपको ना मिले, लेकिन आ, कुछ समय की आपको extension हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लेकिन फिर भी आप अपनी जो फाइलिंग है वो टाइमली करने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि हो सकता है कि extension ना भी मिले। तो चलिए इसे सपोर्ट कीजिए कि आप सभी के सपोर्ट से हो सकता है कि आपको कुछ समय मिल जाए।